आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ त्रिशला और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। आइए रुख करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों की ओर। बीजेपी छोड़ समाजवादी पार्टी का दामन थामने के बाद स्वामी प्रसाद मौर्य खेमा ओबीसी और एससी समाज के लोगों को सरकार द्वारा नजरअंदाज किए जाने का आरोप लगा है। वहीं इस मुद्दे पे पिछड़ा आयोग वर्ग के उपाध्यक्ष प्रभुनाथ चौहान ने प्राइम टीवी से खास बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं।
राज्य पिछड़ा आयोग के उपाध्यक्ष प्रभुनाथ जी हमारे साथ हैं, आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं। अच्छा सर, हमें ये बताएँ कि स्वामी प्रसाद मौर्य भाजपा को छोड़कर सपा में गए हैं और वो कई सवाल उठा रहे हैं कि कई ऐसी चीजें हुई हैं जिस वजह से हम भाजपा से आ गए हैं, दरकिनार कर दिया गया ओबीसी को। आप क्या कहेंगे इन विषयों पे?
देखिए, अब स्वामी प्रसाद मौर्य के बारे में आप पूछ रहे हैं तो उसी लाइन में दारा चौहान भी, उसी लाइन में ओम प्रकाश राजभर भी, और तीनों मंत्री जो भाजपा छोड़कर गए हैं उनका एक ही घिसा पिटा बयान है, दलित शोषित पीड़ित और पिछड़ा का जो है काम नहीं हुआ। ये तीनों नेता पिछड़े समाज के नेता है। भारतीय जनता पार्टी ने इनको लिया था कि ये पिछड़ा का काम करेंगे, लेकिन इन्होंने काम तो किया नहीं। देखो, पूर्वांचल में बलेश्वर यादव थे, ये गीत गाते थे कि दुश्मन मिले सवेरे सवेरे मतलबी आर ना मिले। और जनता का जानते हो गांव वाली क्या कर रही है? दारा स्वामी ओम प्रकाश जैसा नेता समाज को गद्दार न मिले। गाना गा रही है गाना। ये दोनों अपने अपने क्षेत्र में जाकर देख लेंगे। इनके वजह से भारतीय जनता पार्टी पिछड़ों की पार्टी नहीं है। कल्याण सिंह जी हमारे मुख्यमंत्री हुआ करते थे। कल्याण सिंह जी एक बड़ा चेहरा मुख्यमंत्री हुआ करते थे और शासन के पद्धति में कहा करते थे कि रात को 12 बजे अगर सो छूटे, अब महिला निर्भीक घर चली जाए तो समझ लो कि यही शासन है।
अच्छा, 2001 से ये आयोग बनाया गया है और आप भी इस पद पे हैं, आपने ऐसा कोई काम किया हो वो हमें बताएं।
काम जितने लोगों ने, पीड़ित लोगों ने यहाँ आया आवेदन दिया, चाहे डीएम स्तर का हो, एसपी स्तर का हो, सचिव स्तर का हो, सबको नोटिस देकर तलब करने का काम किया और सरकार मुकदमा का जो है छः महीने के अंदर मैंने फैसला किया है, लोगों के पक्ष में किया है और उन अधिकारियों को जो है फटकारने का भी काम किया है। अभी ये भर्तियाँ जो आपके थे पाँच परसेंट लेस हो गया था, अभी पंद्रह तारीख को उसका फैसला आया है कि नहीं वो भर्तियाँ पाँच परसेंट पूरा करो और छात्रों को लाभ दो और जो अधिकारी इसमें गड़बड़ किए थे उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए मैंने तलब कर लिया है।
अच्छा, कोविड को लेकर जो सीमित लोगों को प्रचार में 5 लोगों को भेजा जा रहा है जनसंपर्क अभियान में, तो इसका क्या असर दिख रहा है? क्या आपकी सरकार फिर से इस बार रिपीट करेगी?
अरे भाई, ये तो महामारी है, हमने ठीक से मुकाबला किया, हमने एक लाख सात करोड़ लोगों को जो है वैक्सीन उपलब्ध कराई, मैंने एक करोड़, एक अरब पचास करोड़ लोगों को डबल टीका और सिंगल टीका के साथ उपलब्ध कराया, महामारी में लोगों को खाना उपलब्ध कराया, काम उपलब्ध कराया। हमने गांव में लोगों को रोजगार देकर गांव सभाओं में पैसा मुहैया किया, मजदूर की मजदूरी नहीं मिलती उसको काम दिया, सम्मान निधि दिया, अनेक काम किया हमने। और दुनिया के लगभग तीन अरब लोगों को हम टिकट ये टीका उपलब्ध कराने की क्षमता रखते हैं। इस महामारी काल में भी हमने जो चुनाव आयोग ने व्यवस्था किया है उसके कानून के मुताबिक, उसके संविधान की धारा में रहते हुए बड़ी संख्या में लोग भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करेंगे और भारतीय जनता पार्टी पिछड़ी बहुमत से बड़ी बहुमत लेकर के आने वाली है, क्योंकि सबको पिछड़ों को राष्ट्र की चिंता है, दलितों की राष्ट्र की चिंता है, शोषितों को राष्ट्र की चिंता है। राष्ट्र निर्माण में और अपने विकास में देश विकसित है, इसको विकसित करने के लिए उत्तर प्रदेश के एक बड़ा बेरोजगार जो था उसको बड़ा रोजगार का हब बनाने के लिए जो माहौल क्रिएट हुआ उसके लिए मतदान करेंगे। हमने ग्यारह ट्रामा सेंटर खोला है, हमने पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाया है, हमने सभी जनपदों में मेडिकल कॉलेजों की व्यवस्था सुनिश्चित किया है, अनेक जनपदों में हमने स्टेडियम बनाने, गरीब का बेटा गांव से जा करके डॉक्टर बनेगा अपने ही शहर में पढ़कर, गरीब का बेटा खेल करके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाएगा, गरीब का बेटा और गरीब का इलाज उसके ट्रामा सेंटर में होगा। हमने उनको पांच लाख से जो उनका कार्ड था दस लाख कर दिया, हमने उनकी बेरोजगारी भत्ता को बढ़ा दिया, बेरोजगारी भत्ता नहीं कहिए, जो उनको पहले पेंशन मिलती थी उसको बढ़ा दिया। हमने पूरा ध्यान रखा, हमने बुजुर्गों से लगाई और नौजवानों तक का, और पिछड़े समाज के लोग निश्चित तौर पर तैयार खड़े हैं कि नरेंद्र मोदी और योगी आज जो युद्ध लड़ रहे हैं, पिछड़ों को उत्थान की बात कर रहे हैं, इसी रास्ते पर चलकर पिछड़े का उत्थान होना है। हम महाराज सुहेलदेव, पृथ्वीराज चौहान और बुद्ध की पद चिन्हों पर चल के आतताइयों को भगाने का काम करेंगे, भ्रष्टाचारियों का मिटाने का काम करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को ला करके आने वाले जो मेरे नौनिहाल हैं उनके भविष्य को संवारने का काम करेंगे और इस भारत को दुनिया का सबसे सशक्त राष्ट्र बनाएंगे। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नरेंद्र मोदी की अगुवाई में और उस योगी की अगुवाई में दुनिया की सबसे बड़ी जो महाश्रृंखला मानव लगती है कुंभ के मेले में, उसका सही तरह से संचालन करने का काम किया है। निश्चित तौर पर योगी ने वो केंद्र सरकार के सभी योजनाओं का ठीक से संचालन करके जमीन तक और आम लोगों तक पहुंचाने का काम किया है। दीनदयाल जी के सपने को साकार करने का, अंतिम व्यक्ति तक व्यवस्था पहुंचाने का और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी के बलिदान को सार्थक करते हुए कश्मीर को मिलाने का काम किया। तीन सौ छप्पन रियासतों को जिसने इस भारत में मिला करके अखंड भारत का स्वतंत्रता का निर्माण किया, सरदार वल्लभ भाई पटेल की दुनिया के सबसे बड़ी मूर्ति बना करके हमने अनेक समाज को साधना में नहीं कर सकता हूं, पॉलिटिक्स में साधना कहते हैं, लोगों को सम्मान देने का काम किया। तो बताओ क्यों नहीं जनता के बीच में क्यों नहीं जा सकते हैं?
अच्छा, अच्छा, हमें ये बताएं कि अखिलेश यादव की जो इस बार घोषणा पत्र होगा उसमें 300 यूनिट बिजली फ्री और साथ ही साथ किसानों के लिए मुफ्त बिजली का प्रावधान करने की बात कर रहे हैं। वहीं आम आदमी पार्टी भी अपने चुनावी घोषणा पत्र में 300 यूनिट बिजली का बात कहें, तो क्या भाजपा की तरफ से भी ऐसे कुछ?
मेरे भाई, गांव में कहावत है, साहुद्दीन पूरे तौले दे कुछ नहीं, कहा कि पूरा तौल दिया। बिजली तुम दो दो घंटा देते हो अपने शासनकाल में, ट्रांसफार्मर जलता है तो तीन महीने में लगता है दस हजार रुपया देने के बाद। अरे बिजली आएगी ही नहीं, यूनिट उठेगी नहीं, फिर माफ किस बात का करना? तो इसको कहते हैं अहम ढपोर शंखम बदाम च ददाम न। अरे मैं देता हूं अट्ठारह घंटा बिजली भाई, फ्री का कनेक्शन देता हूं, मैं देता हूं अट्ठारह घंटा बिजली फ्री का कनेक्शन, और तुम दोगे दो घंटा। निश्चित कर लो ना कै घंटा बिजली दोगे, जब यूनिट उठेगा ही नहीं तो माफ किस बात का करोगे? कर्जा में तुम तुम कर्जा दे दो। मेरी क्रेडिट है, मोदी ने बनाया जो खाता खोला, कौन सा खाता? जनधन खाता, कितने लोगों का? सैंतीस करोड़ लोगों का खाता खोला। पैसा तो सीधे खाता में जाएगा लाभार्थी के, लेकिन खाता के बाद उसकी मेरी क्रेडिट है, पहले थी पांच हजार, बैंक जाओ खाता चल रहा है पांच हजार ले लो, फिर पैसा हो भर देना, अब हो गई दस हजार। तो बात करते हो, बात करने से नहीं देश चलेगा, बात करने से समाज का उत्थान नहीं होगा। तुम जानते हो कि यादव तेरे साथ, मेरे पास पचपन सांसद, मेरी याददाश्त ठीक हो तो थोड़ा देख लेना, पचपन सांसद राज्यसभा और लोकसभा में है। हुकुमदेव नारायण का बयान सुन लेना। मेरे पास बड़ी कार्यकर्ताओं की श्रृंखला है। गरीब यादव का दस हजार मकान मैंने बनाया है, दस हजार कच्चा मकान पक्का
अच्छा, कितनी सीट इस बार आप लोग ला सकते हैं आपके मुताबिक, जो सर्वे पार्टी के अंदर में हो रही है, अगर आप सरकार बना रहे हैं तो कितनी सीटें लाएंगे?
देखो, किसी पत्रकार की बात, मैं नेता की बात नहीं कर रहा हूं, मैं जनता की बात कर रहा हूं। मुझे जहां तक उम्मीद है कि जनता भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता से नेता वो आगे चल रही है, उसको ना राष्ट्र निर्माण की चिंता है, समाज निर्माण की चिंता है, अपने नौहालों की चिंता है, और कोई आतंकवादी आंख उठाकर इस देश पर न देखे उसकी चिंता है। अगर यह मुमकिन हो सकता है तो नरेंद्र मोदी के रहते, और नरेंद्र मोदी के रहते मुमकिन तभी होगा जब उत्तर प्रदेश में जोगी रहेंगे। तो एक बार ध्यान से सुन लेना, भारतीय जनता पार्टी पिछले प्रदर्शन से बेहतर प्रदर्शन करके आने वाली है, क्योंकि जनता उसके साथ खड़ी है।
और राजभर आए दिन बयान दे रहे हैं कि पिछड़ों के साथ तौहीन किया गया है, वहीं धर्म सिंह सैनी भी उस खेमे में आ गए, स्वामी प्रसाद मौर्य, तो कितना नुकसान पहुंचाएंगे ये भाजपा को और पिछड़े वोटर्स की संख्या में?
कोई नुकसान पहुंचाएंगे। राजभर समाज जानता है कि यह ओम प्रकाश गद्दार है, यह अपने बेटा को टिकट देता है, पाँच सात टिकट पाता है, अपने समधी को टिकट देता है और ऐसे करके अपने रिश्तेदारों का दो तीन टिकट तीन चार करोड़ में बेच देता है, पार्टी से लेता है, इसे यही करेगा सपा में, अभी बर्गनिंग कर रहा है, यही करेगा। वो उसको पता है कि यह राजभर समाज का उत्थान करने वाला नहीं है, ये सत्यानाशक है। स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर लीजिए, स्वामी प्रसाद मौर्य जिसने अंगुली पकड़ कर चलना सिखाया, बहन मायावती के साथ पीठ में छुड़ा भोगने का, और जिसने उन जिन लोगों ने उसकी इज्जत को लूटने का प्रयास किया गेस्ट हाउस में, उसी के साथ खड़ा होता है। एक गद्दार जो बताओ, जो अपने गुरु के साथ गद्दारी कर सकता है, वो समाज के साथ क्या करे? वो बुद्ध का नाम ले रहे हैं, बुद्ध की मूर्ति निकल गई यहाँ, आप सुने होंगे कि मंदिर की खुदाई, अरे बुद्ध की निकल गई तो क्या हुआ, तो क्या करोगे, गोली चलवाने वाले के साथ खड़े हो जाएंगे क्या? अरे जाकर के बुद्ध का देख लो ना, सारनाथ में कितना बढ़िया भव्य मंदिरों का जो है सुंदरीकरण हुआ है, जरा देख लो भाजपा शासनकाल में। तुम बात करते हो, बात करते हो दारा चौहान की, दारा चौहान की हैसियत हो तो चला जाए जो है मधुबन में और घोसी में, चाहे पूर्वांचल में किसी चौहान के घर वोट मांग लेगा, गुलामी लिखा लूंगा, राजनीति से संन्यास दे दूंगा। ये कई हैसियत नहीं है, जात के लोग समझ चुके हैं। मोदी मेरा रक्षक, जोगी मेरा पहरेदार, और जोगी और मोदी के रहते विकास नहीं हुआ। पिछड़े समाज के लोगों को भी कहना चाहता हूं क्या पिछड़े समाज के लोगों, ये सलार खा के ऊपर चादर चढ़ाकर ओम प्रकाश महाराज सुहेलदेव की तौहीन करता है। ये स्वामी प्रसाद मौर्य जाकर के जो लोग गोली चलवाते हैं उनके साथ खड़ा होता है, उसके गुरु का जो अपमान करता है उसके साथ खड़ा होता है। यह दारा चौहान अवसर पाता है तो केवल अपनी जेब भरने का काम करता है। कोई इसके पास पत्र हो तो जाकर दिखा दे कि मैंने ये एक काम दिया था और जोगी जी ने मना कर दिया। तुम सवर्ण जात के लोगों को अपना प्रतिनिधि बनाते हो, सवर्ण जात के मुसलमान को तुम अपना निधि बांटने का काम देते हो और बात करते हो पिछड़े की। तेरी रिपोर्ट तीनों की गलत आई कि तीनों को टिकट देना खारिज कर दो, ते पहले भाग खड़े हुए। कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब समाज जाग चुका है, उसको पता है कि किसी जात से नहीं इस देश का निर्माण योगी और मोदी से होगा और बाकी कोई करने वाला नहीं है।
तो मेरे साथ मौजूद थे पिछड़ा आयोग के उपाध्यक्ष प्रभुनाथ जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि भाजपा पिछली बार से अच्छा प्रदर्शन करेगी और स्वामी प्रसाद मौर्य या उनके खेमे के जो नेता सपा में गए हैं वो पूरी तरह फेल होंगे। कैमरामैन दीपक के साथ विभांशु, prime TV.
मिर्जापुर में अपना दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष कृष्णा पटेल ने प्रेस वार्ता कर अपना दल के एमएलसी और अपने दामाद आशीष पटेल पर गंभीर आरोप लगाया है। परिवार को तोड़ने, बेटियों को आपस में लड़ाने का आरोप लगाया है। इसके साथ ही भाजपा पर भी आरोप लगाया गया और कहा कि मुझे जान से मारने की धमकी मिलने के बाद भी मुझे सुरक्षा नहीं दी गई। मीडिया के साथ वार्ता करते हुए कृष्णा पटेल खुलकर बोली और कहा कि सपा से गठबंधन होते ही षड्यंत्र रचा जा रहा है।
से मैंने सपा की सपा के कार्यालय में पहला कदम रखा है। उस दिन से मेरे घर में इनकम टैक्स की नोटिस गई है। उसके बाद तमाम तरह के अननोन फ़ोन मेरे पास आते हैं, मुझे रोकने का काम किया जा रहा है। मुझसे कहा जाता है आप जातिवाद जनगणना, डॉक्टर पटेल की सीबीआई की जांच को मत कहिए, आप सपा के कार्यालय मत जाइए, अखिलेश जी का साथ मत दीजिए। मैं घर पहुंचती हूं तो मुझे तमाम तरह से रोका जाता है। मेरे पास अननोन कॉल तमाम प्रकार के आ रहे हैं, जातिवाद जनगणना के लिए रोका जा रहा है। इसलिए मैं प्रेस के माध्यम से बताना चाहती हूँ कि मैं डॉक्टर पटेल की अर्धांगिनी हूँ, उनकी पत्नी हूँ। कितने भी मोड़ मेरे जीवन में आए, मैं रुकने वाली नहीं हूँ। भी डीजीपी के पास एक लिखित मैंने रिपोर्ट दी है और मैंने कहा है मुझे सुरक्षा दीजिए, लेकिन मुझे सुरक्षा भी नहीं दी।
अलीगढ़ में आगामी 22 व जनवरी 22 व 23 जनवरी को होने वाले धर्म संसद को स्थगित कर दिया गया है। कोरोना के बढ़ते प्रकोप और प्रथम चरण के विधानसभा चुनाव के कारण धर्म संसद स्थगित की गई है। धर्म संसद की कोर कमेटी के दो प्रमुख सदस्यों ने जेल जाने के कारण भी धर्म संसद स्थगित करने का फैसला लिया गया है। धर्म संसद कार्यक्रम की आगामी तारीख की घोषणा 23 जनवरी को होने वाली है। कोर कमेटी की बैठक में लिया गया है। वहीं साध्वी अन्नपूर्णा भारती ने बताया कि धर्म संसद को रोका नहीं गया है, बल्कि कुछ समय के लिए स्थगित किया गया है।
नहीं नहीं, रोकी नहीं गई है, इसको पोस्टपोन किया गया है क्योंकि प्रथम चरण के चुनाव हैं अलीगढ़ में और दूसरा महामारी कोरोना का भी विकराल रूप हो रहा है। तो कोरोना प्रोटोकॉल्स के तहत जितनी संख्या में आप उपस्थिति चाहते हैं वो संख्या जो है निश्चित तौर पर हमारी काफ़ी ज़्यादा रहती। और साथ में ही हमारे मुख्य जो वक्ता है यति नरसिंहानंद गिरी जी महाराज, वो भी अभी इस समय जेल में हैं। जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी जी भी जेल में हैं, तो दोनों ही हमारे प्रमुख वक्ता हैं धर्म संसद के। तो ये सारे कॉजेज़ जो हैं इसकी वजह से हमने धर्म संसद को पोस्टपोन किया है।
सहारनपुर में कोरोना संक्रमण तेजी से पांव पसार रहा है। जिले में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 2000 हो गई है, जिसके बाद जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। सहारनपुर मंडल के कमिश्नर लोकेश एम ने नगर निगम में सहारनपुर के जिलाधिकारी अखिलेश सिंह से जिले सीएमओ व नगर निगम के अधिकारियों के साथ एक बैठक की और कोरोना के हालातों पर चर्चा की। बैठक के बाद कमिश्नर लोकेश एम ने बताया कि बैठक में कोरोना के बढ़ते मामलों के साथ साथ वैक्सीनेशन को लेकर चर्चा किया गया।
कोविड में इसमें हमें दो वैक्सीन है, एक तो डोज वन और डोज टू का। जो वैक्सीनेशन वन में अभी हमारा जनपद का परसेंटेज 87 के आसपास है, इसको 100 परसेंट करना है। तो सभी ब्लॉक्स में बी और एम को बुलाकर हम लोगों ने स्ट्रैटेजी बनाया। सो कौन सा ऐसा गांव है जहां पर अभी भी कुछ पेंडिंग है, तो प्रधान को सहायता लेकर और अन्य प्राइवेट लोगों को सहायता लेकर वहां पर हंड्रेड परसेंट कवर करना है। इसी के साथ साथ हमारा हर दिन का जो ड्यू लिस्ट जनरेट होता है सेकेंड डोज का और ओ ड्यूज भी बनता है, उसके लिए भी स्ट्रैटेजीज बना रहे, टीम कहाँ भेजना है, कैसा करना है। तो इसके साथ जो 15 से जो 18 ग्रुप का जो वैक्सीनेशन होना है, तो अभी तक ऑलरेडी ऑलमोस्ट उसमें 90 परसेंट काम हो चुका है। तो अभी जो दो बस बचा है 10 परसेंट का, उसमें भी कितने बच्चे कुछ कारण के कारण के वजह से लोग स्कूल नहीं आ पा रहे, कॉलेज नहीं आ पा रहे, उनको भी door to door to door जाकर उसको वैक्सीनेशन करवाना है। तो जो कुछ हमारा 60 परसेंट अबोव, जो 60 ईयर्स अबोव जो पॉपुलेशन है, उनको भी वैक्सीनेशन कवर करना है। इस तरह का ती, तीन चार कैटेगरी में वैक्सीनेशन कैसे इंप्रूव करना है डोज वन डोज टू का, तो इसका हम लोगों ने स्ट्रैटेजी बनाया। तो अगले दो तीन दिन में हम इसमें।
बदायूं के थाना उचानी पुलिस द्वारा भिन्न भिन्न स्थानों के सग, में सघन चेकिंग चलाई जा रही है, जिसके दौरान 530 लीटर कच्ची शराब और 4 किलो यूरिया व शराब बनाने के उपकरण के साथ साथ 200 लीटर लहन नष्ट कराते हुए 14 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल आगामी विधानसभा चुनाव 2022 के लिए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने अपराध और अपराधियों पर कठोर कार्रवाई करने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में कार्रवाई को अंजाम दिया गया। अलीगढ़ के विधानसभा इकलास में 2022 के चुनाव को भयमुक्त कराने के लिए प्रशासन के द्वारा कमर कस ली गई है। प्रशासन के द्वारा आरएफ और सीआरपीएफ की टीमों के साथ मिलकर कस्बे में फ्लैग मार्च निकाला गया, जिससे आम जनता को सुरक्षा का एहसास हो सके और वोटर भयमुक्त होकर 2022 के चुनाव में अपनी मताधिकार का प्रयोग कर सके। इसको लेकर प्रशासन लगातार सुरक्षा का एहसास कराता नजर आ रहा है।
चुनाव के दृष्टिगत जो है ये एरिया डोमिनेशन की कार्रवाई की जा रही है, जिससे जनता भयमुक्त होकर मतदान कर सके और सभी को प्रेरित किया जा रहा है कि सब अपना भयमुक्त होकर जो है मतदान करें। किसी प्रकार की किसी किसी प्रलोभन में ना आए और किसी से डरने की जरूरत नहीं। अगर कोई किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो पुलिस को अवगत कराए और एरिया डोमिनेशन की कार्रवाई पूरे क्षेत्र में, इगलास क्षेत्र में आज की जा रही है।
उत्तर प्रदेश के चुनाव में गुजरात के भाजपा कार्यकर्ता भी अब मेहनत करते नजर आ रहे हैं। रायबरेली में गुजरात की महिला टीम घर घर जाकर भाजपा का प्रचार प्रसार कर रही है। भारतीय जनता पार्टी की गुज, की महिला गुजरात टीम के करीब दर्जन भर महिलाएँ शहर में घूमकर भाजपा का प्रचार प्रसार कर रही हैं। यह महिलाएँ इंदिरा नगर के क्षेत्र में घर घर जाकर भाजपा के लिए वोट मांग रही हैं और गुजरात में जिस तरह से विकास हुआ उसका हवाला दे रही हैं।
हम गुजरात से आए हुए चुनाव आ रहे इसलिए प्रचार के लिए आई हूँ। तो हम गुजरात से बावन बहनें आई है। बावन बहनिया को अलग अलग विधानसभा की जवाबदारी दे दी है। हमारे साथ घूमने के लिए वो विधानसभा की एक एक औरत ही हमारे साथ के खड़ी रही है, वो हमारे साथ के प्रचार में आ रही है। अभी गुजरात में भी हम तीन बहन साथ में है। वो शीतल बेन पटेल है, वो छाया बेन भुआ है, उस महिलाओं सभी महिलाओं यूपी की है हमारे साथ।
यहाँ से गुजरात से हम सभी बहनों यहाँ पे आई हैं और अलग अलग जगह पे विधानसभा के जो काम प्रचार के लिए आई है, सभी जगह सब गए हैं। और यहाँ पे जब हमने जो काम भी सोचा, काम दिया है, वो काम ऐसा दिया है कि जब लाभार्थी है, लाभार्थी को मिलना है, लाभार्थी को बिजली मिली है, उसको पानी मिला है, प्रधानमंत्री आवास मिला है कि नहीं। और जब कोरोना समय था तो कोरोना के समय में सबको टीका लगाया कि नहीं लगाया, ये भी हमें सबके लाभार्थी के पास जाके इसको पूछना है हमें, यही भी काम है। और जब दूसरे महीने में चुनाव आ रही है, चुनाव आ रही है कि चुनाव के जब हम योगी जी यहाँ पे थे तो योगी जी सीएम है यहाँ के, उसने सबके लिए लाभार्थियों के लिए कैसा काम किया है ये भी हमें जानकारी लेना है।
आज हम लोग संपर्क कर रहे हैं योगी मोदी जी के लिए संपर्क कर रहे हैं कि वोट उन्हीं को देना क्योंकि वो काम अच्छा कर रहे हैं। और प्लस उसके बाद लाभार्थी की किन उनके योजनाओं से किन किन को लाभ मिला, इन सब के बारे में हम लोग जानकारी कर रहे थे। उधर इंटीरियल में गए थे, बीबियापुर, कप्तानपुरवा, फिर इधर इंदिरा नगर आए जनसंपर्क करने के लिए। हैं सब लोग आई तो हैं ये लोग बावन लोग हैं, लेकिन यहाँ हमारे विधानसभा में तीन लोग हैं। इनको लेके हम लोग जनसंपर्क करवा रहे हैं।
वहीं जनपद फिरोजाबाद में प्राइम टीवी की खबर का असर देखने को मिला है। बता दें कि विकासखंड जसराना के अंतर्गत ग्राम पंचायत कंचमई में धरने पर बैठे ग्रामीणों को मनाने के लिए आला अधिकारी पहुँचे। दरअसल गाँव कचमई के लोगों ने विकास नहीं तो वोट नहीं का बैनर लगाकर मतदान का बहिष्कार करने का ऐलान किया था। ग्रामीणों ने आक्रोशित होकर जन प्रदर्शन किया। जब इसकी सूचना अधिकारी को हुई तो मौके पर उप जिलाधिकारी नवनीत गोयल, खंड विकास अधिकारी रजत कुशवाहा द्वारा ग्रामीणों को काफी समझाने का प्रयास किया। उप जिलाधिकारी नवनीत गोयल ने कहा कि उनकी सारी मांगे मंजूर है। वहीं ग्रामीणों को लिखित में आश्वासन देने की भी बात कही है।
वजह से यहाँ आना हुआ?
ये ग्राम कचमई के लोगों द्वारा वोट नहीं, विकास नहीं तो वोट नहीं का एक बैनर लगा करके इनके गांव कचमई से हाथबंद को जाने वाली रोड को अपना धरना दे करके ये बैठे हुए थे। तो इसको समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी में आने पर आज मैं और सीओ साहब, एसओ साहब, बीडीओ साहब, सप्लाई इंस्पेक्टर साहब सभी लोग आज यहाँ पर आए हैं। इनकी समस्या को हम लोगों ने सुना है। इनकी जो मुख्य समस्या है वो ये है कि इनके गांव से और जो हाथबंद को रोड जाती है उसका निर्माण किया जाए। तो हमने अपने बीडीओ साहबान से पूरे सब टीम से जानकारी की है और उसमें हम लोग के बीच में ये सहमति बनी है, ग्रामीणों के बीच में भी सहमति बनी है कि हमको एक लिखित आश्वासन दे दिया जाए कि इसका जो है निर्माण किया जाएगा। क्योंकि अभी वर्तमान में आचार संहिता लगी हुई है तो आचार संहिता के मध्य में कोई नया काम स्टार्ट नहीं किया जा सकता। इस कारण से हम लोग इनको जो ये लिखित में देने को तैयार हैं कि।
गाजीपुर में पुलिस को सफलता हासिल हुई है, जहां पुलिस ने छात्रा पर जानलेवा हमला करने वाले को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल सादपुर के स्थानीय थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम ग्याबेपुर की रहने वाली युवती घायल अवस्था में थाना चौबेपुर क्षेत्र के अंतर्गत पाई गई थी, जिसे किसी अज्ञात व्यक्ति द्वारा धारदार हथियार से घायल कर दिया था। इस संबंध में थाना सैदपुर पर पीड़ित के भाई की तहरीर के आधार पर मुकदमा अपराध पंजीकृत किया गया था। थाना सैदपुर पुलिस द्वारा घटना कारित वाले अभियुक्त अजय मौर्य पर रामपति मौर्य को गिरफ्तार कर लिया गया है। मैनपुरी के कस्बा नवीनगंज में आगामी विधानसभा चुनाव 2022 को देखते हुए आचार संहिता पर सख्ती से पालन करने हेतु सुरक्षा व्यवस्था का एहसास एवं भयमुक्त मतदान करने की अपील की गई है। शहर में शांतिपूर्वक ढंग से चुनाव संपन्न कराने के लिए अर्धसैनिक बल के जवान तैनात कर दिए गए हैं। वहीं वेबर पुलिस के अर्धसैनिक बल के जवानों के साथ कस्बे में पैदल भ्रमण किया। फतेहपुर में पॉस्को कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला सामने आया है, जहां 90 दिनों के भीतर पॉस्को कोर्ट ने दोषी को फांसी का फैसला सुनाया। बता दें कि दोषी ने 15 अक्टूबर 2021 की दोपहर में 3 साल की बच्ची से रेप किया था। वहीं रेप के बाद बच्ची ने मौके पर दम तोड़ दिया था। दोषी के कमरे में बरामद बच्ची का शव हुआ था। दोषी दिनेश पासवान कौशाम्बी के दारानगर का रहने वाला है और खागा के सुजरही गांव में किराए के कमरे में रहता था।
थाना खागा क्षेत्र के अभियुक्त दिनेश पासवान, जो कि अपने पड़ोस की एक तीन साल की बच्ची को सेब खिलाने के बहाने अपने घर ले गया और वहां पर उसके साथ दुष्कर्म किया और ये बात खुल न जाए इस भय से उसने इस लड़की की हत्या कर दिया और लाश को एक बिस्तर में लपेटकर अपने कमरे में रख लिया। जब लड़की के माता पिता को लगा कि लड़की पता नहीं कहाँ गई, उसकी खोजबीन किए तो पता चला इसके साथ गई थी। उसके कमरे की तलाशी लिया तो वहाँ पर लड़की की लाश बिस्तर में लपेटी हुई मिली। इसके बाद मुकदमा दर्ज कराया गया, विवेचना हुई। विवेचना मात्र सात आठ दिन के अंदर चार्जशीट लगा दी गई। उसके बाद माननीय न्यायालय मामला आया। यहाँ पर इसका तेज़ी से निस्तारण करते हुए माननीय जज साहब ने मात्र सत्तर दिन में इस मामले का फैसला कर दिया और उसको मुलजिम को फांसी की सज़ा दी गई है, जो माननीय उच्च न्यायालय के अप्रूवल उपरांत उसको फांसी दी जाएगी।
मैनपुरी के अजीतगंज थाना एलाऊ क्षेत्र के गाँव रामपुरा में सिलेंडर का रिसाव होने से घर में आग लग गई है, जिससे तीन माह के शिशु की जलकर मौत हो गई है। रामपुरा निवासी अरविंद राजपूत अपनी पत्नी रीना व दो बच्चों के साथ मकान में रहते थे। बता दें कि नवजात की मां गैस चूल्हे पर दूध गर्म करने के लिए रखा था, उसके बाद घर के बाहर बंधे जानवरों को चारा डालने चली गई। इसी बीच सिलेंडर में लगी आग पाइप को पकड़ ली। देखते ही देखते कुछ ही देर में आग ने कमरे को चपेट में ले लिया और तीन माह का शिशु कार्तिक बुरी तरह झुलस गया।
था माँ गरम दूध कर रही थी तो वो सिलेंडर लीक कर गया है।
जी। तो लीक करने के बाद फिर
आग लग गई।
अच्छा।
गाँव वाले आए भाग भाग कर तब तक ज़्यादा जोर लग गई कमरे में सब कुछ जल गया बच्चा भी जल गया।
हरदोई के विकासखंड भरावना के ग्राम पंचायत पीपर गाँव में ग्रामीणों ने सफाई कर्मचारी की कार्यशैली पर सवाल उठाए हैं। महिलाओं ने कहा कि सिर्फ एक दिन जिम्मेदार लोग सिर्फ एक बार गंदगी से निकल निकल दिखाई देते हैं तो उनको भी हम लोगों की परेशानी दिखाई पड़ी। महिलाओं ने बताया कि सफाई कर्मचारी को हमने आज तक नहीं देखा है, कभी ना सफाई करते हुए हमारे गांव आए हैं और ना ही हमारे गांव वालों ने इन्हें कभी सफाई करते हुए देखा है। जनपद मैनपुरी में उस वक्त सनसनी फैल गई जब एक महिला का सर कुचला शव बरामद हुआ। वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर मोर्चरी के लिए भेज दिया। पूरी घटना ओरछा थाना क्षेत्र की है, जहाँ मैनपुरी से एटा मार्ग पर नगलाहार के कुछ ही दूर पर बने प्रतीक्षालय के पास सड़क किनारे खाई में एक अज्ञात महिला का शव प्राप्त हुआ। लगभग 30 वर्ष का इसकी उम्र बताई जा रही है, जिससे पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। सूचना मिलते ही ओरछा पुलिस मौके पर पहुँच गई तथा अज्ञात शव की शिनाख्त करने में जुट गई है।
उत्तर प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव 2022 आते ही जनपद अमेठी के विधानसभा क्षेत्र जगदीशपुर के ग्रामीण क्षेत्र में सरकार द्वारा विकास की किरण न पहुँचने से ग्रामीण अपनी आवाज को पुरजोर तरीके से उठाने लगे हैं। जहाँ जगदीशपुर विधानसभा क्षेत्र के पूरे लाल ईश्वरी दास में ग्रामीणों द्वारा गाँव के बाहर बोर्ड लगाया गया है कि गाँव के लिए सड़क नहीं तो वोट नहीं। ग्रामीणों द्वारा सड़क बनाने की मांग की जा रही है। वहीं ग्रामीण बता रहे हैं कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी व भाजपा जिला अध्यक्ष दुर्गेश त्रिपाठी सहित राज्य मंत्री सुरेश पासी से सड़क की मांग लंबे समय से की जा रही है। इसको लेकर कई बार धरना प्रदर्शन भी किया गया।
समस्या यह है कि भैया कि हाँ इस गाँव के लिए यहाँ सब बेचारे किसान हैं। हमें लगता है कि जब से देश आज़ाद हुआ आज तक जो है इन गाँव वालों के लिए कोई रास्ता नहीं आने जाने के लिए। यदि कोई बीमार हो जाता तो एंबुलेंस ना जाती इनके गाँव के लिए। और इनके इनके यहाँ की जो बालिकाएँ पढ़ने जाती हैं वो बेचारी जो है कन, सब जब रेलवे लाइन दो दो ट्रैक पार करना पड़ता है तो कंधे पर साइकिल लेके पार होती है। दूल्हन आती तो वो भी बेचारी पैदल जाती है, दूल्हा जाता तो वो भी पैदल जाता है। इतनी बड़ी समस्या इन गाँव वालों ने जो है स्मृति ईरानी जी से, यहाँ के मंत्री जी से, जिलाधिकारी महोदय से न मालूम कहाँ कहाँ एप्लीकेशन दिया, आज तक कोई रास्ते का समाधान नहीं हुआ।
वहीं सिद्धार्थनगर जिले की पुलिस को आज बड़ी सफलता हाथ लगी है। मुखबिर की सूचना पर सदर थाने की पुलिस व सर्विलांस और स्वाट टीम ने चोरी की आठ मोटरसाइकिल व एक देसी रिवाल्वर बरामद की है। पकड़े गए चोरों में दो बिहार और छह सिद्धार्थनगर जिले के निवासी बताए जा रहे हैं, जिसमें चार चोर किशोर है। वाहन चोर गैंग के ये सदस्य इतने शातिर थे कि बिहार से मोटरसाइकिल चोरी करते थे और जिले में बेचते थे। इसी तरह सिद्धार्थनगर जिले से चोरी की गई। फिलहाल पुलिस कप्तान ने इस मामले का खुलासा करते हुए बीस हजार रुपए करने वालों को बीस हजार रुपए का इनाम दिया है।
आठ लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इसमें दो लोग बिहार के रहने वाले हैं, राहुल यादव और विशाल यादव, और कुछ लोग हमारे यहाँ के रहने वाले हैं, अक्षय रस्तोगी और अमित रस्तोगी। एक वाहन चोर गैंग है ये, आठ लोगों का एक वाहन चोर सुनियोजित गैंग है जो बिहार से ला के चोरी की मोटरसाइकिलों को जनपद सिद्धार्थनगर में बेचते हैं और जनपद सिद्धार्थनगर की बाइक को चोरी करके अब बिहार तक बेचते हैं। आठ मोटरसाइकिलें पुलिस ने, एसओजी की टीम ने, सर्विलांस और थाना पुलिस ने इसमें बरामद की हैं। उनमें से चार बाइक जो हैं कनेक्ट हो गई हैं, उनके संबंध में अभियोग भी पंजीकृत है। एक बाइक इसमें बस्ती की है, कुछ अपने जनपद की हैं और बिहार की बाइक है। इसमें एसओजी और सर्विलांस की टीम को जो उन्होंने गुड वर्क किया है, इसके लिए बीस हज़ार रुपये का इनाम मेरी तरफ से दिया गया।
प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। प्रत्याशी व मौजूदा माननीय मतदाताओं को लुभाने के लिए उनके बीच पहुँच रहे हैं और उन्हें विकास के नाम पर अपने पक्ष में करने का प्रयास भी कर रहे हैं, लेकिन मतदान भी अपने क्षेत्र में मूलभूत सुविधाओं के न मिलने से मौजूद मान्यों के साथ अन्य नेताओं से नाराज साफ दिख रहे हैं। एक ऐसा ही मामला रायबरेली के सरेनी विधानसभा के लालगंज के बहाई गाँव में देखने को मिला है, जहाँ बदहाल सड़क से परेशान ग्रामीणों ने गाँव में प्रवेश द्वार पर होल्डिंग व बैनर टांग दिए हैं और उसमें लिखा है कि रोड नहीं तो वोट नहीं। ग्रामीणों की माने तो कई दशक से उनके गाँव का मुख्य मार्ग बदहाल है और चुनाव में नेता वादा तो कर जाते हैं लेकिन कोई विकास नहीं करते।
हमारी समस्या रोड की समस्या है। ये हमारी रोड सन 2006 में बनी हुई थी, उसके बाद से ये रोड नहीं बनी है।
अच्छा।
और इस रोड की हालत इतनी बदतर हो गई है कि बरसात में हम लोगों को चलने में इतनी तकलीफ़ होती है कि पानी घुटनों तक भर जाता है, स्कूली बच्चे नहीं निकल पाते हैं, यहाँ ज़ईफ़ लोग नहीं निकल पाते हैं। और एक लोगों को तो हाथ हाथ टूट चुका है इसमें, लोग का पैर टूट चुका है गिरने की वजह से। लोग ये रास्ता छोड़ दिया है आना, इसी वजह से कि इतनी हालत बेकार होने के बावजूद वो यहाँ पर सुनवाई नहीं हो रही है।
अच्छा इससे पहले क्या कहीं कोई शिकायत की है सड़क के बारे में?
जी, इससे पहले भी हम लोगों ने ब्लाक पर, ब्लाक में जाके शिकायत की, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
समस्या ये रोड की है। सालों हो गए हैं बचपन से जवानी में, जवानी से बुढ़ापा आ गया है और रोड उसी तरीके की है। न ये बन रही और ख़राब होती चली जा रही है। मान लो हम किसी को बिठा के भी लाते हैं तो वो रास्ते में गिर जाता है और हम घर पहुँच जाते हैं।
अच्छा।
कई दफ़े ऐसा हुआ कि मैं सामान लेके आ रहा हूँ, बोरी रख के लेके आ रहा हूँ बाइक पे और बोरी गिर गई, हम घर पहुँच गए। वहाँ जाके फिर वापस आए तो यहाँ पड़ी मिली हमको। तो हम सरकार से या जो भी ये लोग हैं उनसे निवेदन करता हूँ कि रोड बनवा दी जाए, हम लोगों की समस्या हल की जाए, क्योंकि स्कूली बच्चे जाते हैं यहाँ से पार नहीं हो पाते हैं।
सीतापुर में अपराध नियंत्रण हेतु अवैध असलहों की रोकथाम के लिए सभी थाना प्रभारियों ने निर्देशित किया गया है। थाना रामकोट व थाना लहरपुर पुलिस टीमों ने चेकिंग के दौरान दो अवैध शस्त्र फैक्ट्रियों का भंडाफोड़ करते हुए कुल तीन अभियुक्त गणों को अवैध शस्त्रों का निर्माण करते हुए गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है, जिनके कब्जे से मौके से तीन बत्तीस अवैध शस्त्र, दस कारतूस व अवैध शस्त्र बनाने के उपकरण भी भारी मात्रा में बरामद हुए हैं।
मऊ में पुलिस अधीक्षक मऊ मऊ सुशील गुलेर के निर्देश में थाना हलदसपुर पुलिस व स्वाट टीम को गुलैरी बॉर्डर से घेराबंदी कर जांच गांजा तस्करों को गिरफ्तार किया है और उनके कब्जे से एक जीप में से लदा 70 किलो गांजा बरामद किया है। वहीं अभियुक्तों से पूछताछ करने पर पता चला कि गांजा उड़ीसा से लाकर मऊ और आजमगढ़ में सप्लाई करने के लिए ले जा रहे थे।
कल शाम को ये सफलता मिली है, जब मुखबिर के सूचना पे उनके द्वारा चार शातिर अभियुक्तों को पकड़ा गया, जो एक अंतर्राज्यीय गांजा तस्कर है। इनके द्वारा उड़ीसा से लेकर के 70 किलोग्राम गांजा एक जीप में लाया जा रहा था, जिसको वो मऊ में और आजमगढ़ के कुछ एरिया में देने के लिए ला रहे थे। इनको मुखबिर के सूचना पे पकड़ा गया तो इनके पास से 70 किलोग्राम गांजा बरामद हुआ है। चारों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके पास से जो जीप मिली है जिसमें ये लेके आ रहे थे, इसके बारे में भी इनसे पूछताछ की गई तो ये बात पता चली है कि ये जीप के बारे में भी ये कुछ बता नहीं पाए और ये नंबर फर्जी नंबर प्लेट पे इसको चला रहे थे। तो उसके संबंध में भी जो फर्जी नंबर प्लेट पे ये गाड़ी चला रहे थे उसके संबंध में भी इनके खिलाफ अभियोग पंजीकृत किया गया है और जो गांजा बरामद हुआ है उसके खिलाफ उसके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज करते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई की गई है।
विधानसभा चुनाव 2022 के नजदीक आते ही जनपद मैनपुरी की पुलिस सुरक्षा व्यवस्थाओं को लेकर सतर्क हो चली है, जिसके चलते मैनपुरी के इटावा किशनी बॉर्डर पर चेकिंग के दौरान अंतर जनपदीय चोरों के गैंग को गिरफ्तार किया गया है। आपको बताते चले पूरा मामला किशनी थाना क्षेत्र के इटावा मैनपुरी बॉर्डर का है, जहां मुखबिर की सूचना पर पांच अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिनके पास से नौ मोटरसाइकिल व एक स्कूटी, अवैध तमंचे, कारतूस बरामद हुए हैं। अंतर जनपदीय गैंग को पकड़ने वाली टीम को पुलिस अधीक्षक मैनपुरी द्वारा दस हजार का नगद इनाम भी दिया गया है।
आगामी इलेक्शंस को लेकर के जनपद में सघन चेकिंग अभियान पूरे जनपद में चलाया जा रहा है, जिसमें हमारी टीमें जगह जगह पर लगी हुई बैरियर्स पर। इसी क्रम में इटावा किशनी बॉर्डर पर चेकिंग चल रही थी और वहाँ पर चेकिंग के दौरान जो है कुछ संदिग्ध वाहन एवं व्यक्ति दिखाई पड़े। उनको फिर चेक किया गया तो उनके कब्जे से चोरी की दस गाड़ियाँ, मोटरसाइकिलें, साथ में चार तमंचे, और ये पांच बदमाश टोटल जो है इसमें अरेस्ट हुए हैं। चार इनसे तमंचे मिले हैं और दस चोरी की मोटरसाइकिलें मिली हैं। सभी का एक लंबा आपराधिक इतिहास है और इस जनपद में चोरी के साथ साथ अन्य वारदातें करते थे। तो इनको आज जेल भेजा जा रहा है और साथ में इनके लंबे आपराधिक इतिहास को दृष्टिगत रखते हुए इन पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई आगे की जाएगी।
फिरोजाबाद के विकासखंड जसराना के अंतर्गत ग्राम पंचायत कचमई में ग्रामीणों ने विकास नहीं तो वोट नहीं का बैनर लगाकर विधानसभा चुनाव को लेकर मतदान का बहिष्कार किया था। इस कड़ी में ब्लॉक प्रमुख संध्या राजपूत ग्रामीणों को मनाने के लिए पहुंची। बता दें कि ग्रामीणों ने आगामी चुनाव को लेकर मतदान बहिष्कार का ऐलान किया था।
मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए, नहीं चाहिए, मान लीजिए। और वोट आपका मुझे एक जीरो भी नहीं चाहिए।
बांदा में संदिग्ध परिस्थिति में युवती की मौत का मामला सामने आया है। मामला चिल्ला थाना अंतर्गत गुगौली गांव का है, जहां युवती ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। जानकारी होते ही परिजन युवती को लेकर आनन फानन में जिला अस्पताल ट्रॉमा सेंटर लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने युवती को मृत घोषित कर दिया। फिलहाल युवती की मौत से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। परिजनों के अनुसार युवती मानसिक रोग रोगी बताई जा रही है।
इनके थोड़ा पागलपन का इलाज भी कर चलता था ना कानपुर का।
अच्छा अच्छा।
हाँ तो रुपट्टे से पता नहीं लगाया कि नहीं क्या हो गया। अब हम तो दूर रहते हैं, हम दादा के लड़के हैं ना।
हाँ। तो फांसी लगा लिया इन्होंने।
हाँ फांसी लगाया, अब हम तो मेरे पास में रहे नहीं हैं।
हाँ नहीं डॉक्टर को दिखाया होगा तो उन्होंने तो बताया होगा ना फांसी लगा लिया।
हाँ अब जो लगा हो हम नहीं दूर थे, हम दूर है हमारा घर।
तो कहाँ से इनको कहाँ से लेके आए थे अभी?
इनको गुगौली से लेके तेंदुआई, तेंदुआई से रिफर हो गए बांदा।
अच्छा तो यहाँ पे डॉक्टर को दिखाया?
हाँ यहाँ डॉक्टर को दिखाया क्या ख़त्म हो ख़त्म हो गई।
डॉक्टर ने क्या बताया? मृत्यु हो गई इनकी।
हाँ।
एक हैंगिंग केस आया हमारे पास में, रोशनी डॉटर ऑफ हरिशंकर, उन्नीस ईयर फीमेल, गोगौली जिला थाने के रहने वाली है। इसको ब्रॉड डेड लाया गया हमारे पास मृत अवस्था में। शव का पोस्टमार्टम कराने के लिए भेजा गया, कार्रवाई की जाएगी।
क्या लगता है क्या फांसी की है ये?
Hanging case.
तो यह रही उत्तर प्रदेश की कुछ अहम खबरें। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
जब पशुओं को।